एदरबाद में विधायक टी राजा सिंग के खिलाफ लगातार बवाल चल रहा है, बीती राज भी जम्प कर हिंसना हुई है, पुलिस को वहां लाटी चार्ज करना पड़ा, कहीं प्रदर्शनकारी फिरासत में भी लिये गए हैं, एक बार फिर सर्फ तन से जुदा के नारे लगे हैं, कर बड़ी संख्या में महिला आएं और बच्चे भी प्रदर्शन में दिखे, बच्चों को प्रदर्शन में शामिल किये जाने को लेकर, NCPCR ने नाराजगी जताई है, बेकाबू प्रदर्शन कारियों पर पुलिस का लाटी चार्ज भी हुआ है, प्रदर्शन म नहीं होगा, तो बीजेपी और आरसेस की इसमें नाकामी होगी, अगर तशद्द होगा तो खुदाना खास्ताओ कामियाब हो जाएंगे, तशद्द को नहीं होना चाहिए, इतजाज जरूरी है, इतजाज में गिरफतारी का मतालबा जायज मतालबा है, मगर इतजाज में तशद्द को उकसानी की बातें हर्गिस मत करिये, और बीजेपी और संग परिवार को नाकाम करी, हम हकुमत तलेंगाना से और पुलिस से इस बात का मतालबा करते हैं, कि दुबारा इस MLA की गिरफतारी अमल में लाई जाए और उसको जेल बिजाया जाए, और एक स्ट्रॉ अधिया अधिया जाए, और इसलाम में जो मौजज़ शक्सिते हैं, जो बुज़गान दीन हैं, अवलिया लाई हैं, उनके खिलाब गंदगी बगते हैं, इसलिए मजलिस इत्याद मुस्लमीन की तरफ से, आज तलेंगाना के स्पीकर जनाब पोचाराम सिन्यासर्डी साब क हमने हमारे पाशा खादरी साब अमेले ने जनल सेकेटरी ने लेटर लिका है, और इस बात का मुतालबा किया है कि गोशा महल के बी जे पी के मेले के खिलाफ एक्सपल्शन प्रोसीडिंग्स का आगास किया जाए, क्योंकि एवान में जब कोई जाता है, तो वो आईन के नाइन्टी फॉर के तहए, एसमली को और स्पीकर को एक्सपल्शन की पसीडिंग्स का आगास करेंगे, एवान के रूल ओफ बिजनस के तहद और हमने स्पीकर साब की तला के लिए सुप्रीम कोट के दो जज्जमेंट्स का भी उसमें हवाला दिया, जिसमें आशिश शेला तू का भी केस का हवाला दिया